Hello guys, welcome back to my YouTube channel Guys, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Bar Bending Machine का Safety Inspection कैसे करना है जो हमरे साइट पर Bar Bending Machines होते हैं उनके Inspection कैसे करेंगे इस वीडियो में जानेंगे Bar Bending Machine एक Electrical Machine है जिसका हम यूज करते हैं Metal Rods को जिसे हम सरिया बोलते हैं Band करने के लिए जैक करना है तो आइए इस वीडियो को सुरू करते हैं So as usual हमारे पास एक inspection checklist है यह checklist आपका bar bending machine का है इसमें अलग-अलग points दिये हैं तो हम सभी points को cover करेंगे सबसे पहला physical condition of body should be good and sound जो भी bar bending machine उसका physical condition सही होना चाहिए उसमें किसी उतरे का damage और crack नहीं पाया जाना चाहिए सेकेंड है electrical connection should be taken through industrial plug in proper manner जो भी हम electrical connection ले रहे हैं वो आपका industrial plug के द्वारा ही लिया जाना चाहिए और वो proper manner में लिया होना चाहिए थार्ड है power cable should be free from damages जितने भी उसमें power cable हम यूज कर रहे हैं उसमें किसी उतरे का damage कोई भी cut यह सब नहीं होना चाहिए फोर्थ है operating switch should be free from defect एक्जामपल अनिसुलेटेड और ब्रोकेन ETC यानि जिस भी हम switch से उसे operate कर रहे हैं उसमें किसी उतरे का defect किसी उतरे का damage नहीं होना चाहिए नेक्स्ट है emergency stop button should be mushroom headed with red color जितने भी emergency stop button होते हैं वो कोई भी machine हो उसमें जो button लगे होते हैं वो बाहर के तरफ उबरा हुआ होता है और red color में होता है तो ठीक इसमें भी इसी तरह का होना चाहिए क्योंकि उसे आसानी से कोई भी operate कर से के कोई भी उसे दबा सके यहां mushroom काने का sense यह है कि mushroom के तरह बाहर के तरह उबरा हो जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे है emergency switch कैसे बाहर के तरफ उबरा हुआ है next है बार support should be properly fitted with machine जो भी बार support machine के दोरा fit किया गया है वो properly fit होना चाहिए सई धंक से लगा होना चाहिए 8 है pin should be free from loose fittings जो भी pin उसमें लगाये गया है वो IS 3043-1987 IS 3043-1987 के according machine में guard लगा होना चाहिए last time machine should be operated by competent person जो भी person उस machine को operate कर रहा है वो competent होना चाहिए उसके लिए उस machine को operate करने के लिए तब ही वो person यूज़ कर सकता है उस machine को तो आप इसको आप भी पढ़ सकते हैं इसका checklist के link आपको मिल जैके description में वहाँ से आप download कर सकते हैं और इसलिए आप use भी कर सकते हैं इसे edit करके अपने site पे So thank you for watching, thanks